और अगर ये फेक खबरें तो भैया उन पीड़ितों का क्या जिन्होंने आके अपनी व्यथा बताई है यहाँ पर, जो बचते बचाते यहाँ पर आ रहे हैं, जो आके कह रहे हैं कि भैया हम लोगों को कैसे मार पीट के वहाँ से भगाया जा रहा है, उन फोन कॉल्स का क्या जो कि नॉन स्टॉप मुझे आ रहे हैं, जो मदद की गुहार लगा रहे हैं। कौन लोग हिंदी भाषा बोलने वाले और तमिलियंस के बीच में भेदभाव पैदा कर रहे हैं, कोई भी कारण हो भैया। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी को प्रधानमंत्री मटेरियल बनना होगा तो दौड़े दौड़े जाएंगे स्टालिन जी के पास समर्थन मांगने, प्रधानमंत्री पद का दावेदार बनने। कितने नेताओं के पास पीछे गए थे ये? अगर खुद का काम होता होगा तो जाएंगे, पर बिहारी मर रहे होंगे तो एक शब्द इनकी जुबान से नहीं निकलेगा। और अगर ये फेक खबरें तो भैया उन पीड़ितों का क्या जिन्होंने आके अपनी व्यथा बताई है यहाँ पर, जो बचते बचाते यहाँ पर आ रहे हैं, जो आके कह रहे हैं कि भैया हम लोगों को कैसे मार पीट के वहाँ से भगाया जा रहा है, उन फोन कॉल्स का क्या जो कि नॉन स्टॉप मुझे आ रहे हैं, जो मदद की गुहार लगा रहे हैं। और अगर भैया 1% मान भी लिया जाए कि अगर ये भ्रामक खबरें हैं तो कौन लोग भारत की एकता और अखंडता को तोड़ने का प्रयास कर रहे हैं? कौन लोग नॉर्थ इंडिया साउथ इंडिया के बीच में एक डिवाइड बनाने का प्रयास कर रहे हैं? कौन लोग हिंदी भाषा बोलने वाले और तमिलियंस के बीच में भेदभाव पैदा कर रहे हैं? कोई भी कारण हो भैया, जो भी व्यक्ति जिम्मेदार हो, भले वो भ्रम फैलाने के लिए जिम्मेदार हो या सही में बिहारियों का उत्पीड़न दमन करने के लिए, उनको प्रताड़ित करने के लिए, उनकी हत्या करने के लिए, जो भी दोषी हो उस पर कार्रवाई होनी चाहिए। और इन लोगों ने कितने हल्के में बयान दिया बिहार की विधानसभा में, कितने हल्के में मुख्यमंत्री जी ने आदेश दे दिया कि भैया अधिकारी बात करें, और उनके अधिकारी घंटे भर में बात करके बता देते हैं कि नहीं ऐसा कुछ नहीं है, भ्रामक है, क्योंकि वहां के अधिकारियों ने बोला। कल को कोई हत्यारा बोलेगा कि भैया मैंने हत्या नहीं की तो बिहार की पुलिस बोलेगी हाँ नहीं की। क्यों? क्योंकि वो हत्यारा बोल रहा है कि उसने हत्या नहीं की। ये काम होता है क्या पुलिस का? पुलिस का काम है कि जांच करे, जाए वहां पर। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी को प्रधानमंत्री मटेरियल बनना होगा तो दौड़े दौड़े जाएंगे स्टालिन जी के पास समर्थन मांगने, प्रधानमंत्री पद का दावेदार बनने। कितने नेताओं के पास पीछे गए थे ये? अगर खुद का काम होता होगा तो जाएंगे, पर बिहारी मर रहे होंगे तो एक शब्द इनकी जुबान से नहीं निकलेगा।
आपने गृह मंत्री को पत्र लिखा है, क्या आग्रह आपने की है गृह मंत्री से इस मामले को लेकर?
भाई जांच कराने का मैंने उनसे आग्रह किया क्योंकि बिहार की जनता मुख्यमंत्री पर विश्वास नहीं करती। ऐसे में केंद्र सरकार जांच कराए कि हकीकत क्या है वहां पे, किस तरीके से वहां पर इस घटना को अंजाम दिया जा रहा है और जो भी दोषी हैं उन पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई हो।
चिराग पासवान जिंदाबाद।